Hello friends, welcome back to my channel. मैं Natun Surjo आज एक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट वीडियो लेके आई हूँ डेली लाइफ का। तो डेली लाइफ का ब्लॉगिंग करना तो मुश्किल होता है, लेकिन मेरे लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है टाइम मैनेजमेंट करना। तो मैंने सोचा आज मेरे फ्रेंड्स लोगों के लिए कुछ ऐसा एक वीडियो लाओ कि उनको फ़ायदा हो। तो जी हाँ दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। सभी को करती हूँ welcome. आप लोग कैसे हो ज़रूर बताइएगा, मैं तो बहुत अच्छी हूँ। शुरू में ही आप लोग देख रहे हो मेरे जो किचन का गार्डन है उसमें लगा हुआ एलोवेरा का पौधा। जी हाँ, एक एलोवेरा पौधा घर में हमेशा लगा के रखिए और इसका जो फ़ायदा है वो गिनती में नहीं आएगा। एलोवेरा का जो सैपलिंग्स होता है वो रूट से ही छोटा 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 पैदा होता है। तो अगर आप एक एलोवेरा घर के अंदर लगा के रखते हो तो उसी से आपको छोटा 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 एलोवेरा का पौधा धीरे धीरे आता रहेगा। तो देखिए यहाँ पे अनिष्का को पैर में नी में चोट आया है, शायद आप लोगों को दिख रहा है, थोड़ी बहुत स्वेल हो गया है, स्वेलिंग आ गया है इसका नी में। स्कूल में कोई इसको धक्का दे दिया था आते समय और इसको स्टेयरकेस पे वो गिर गई थी मुंह के बल। तो देखिए यहाँ पे रात का टाइम था, इवनिंग हो जाता है अनिष्का घर से आते आते। तो देखिए मैंने इस एलोवेरा का पत्ता लिया और इसका साइड का जो कांटेदार हिस्सा होता है उसको मैंने कट कट कर लिया। तो एलोवेरा का पत्ता हमेशा जब आप निकालिएगा पेड़ से, इसका मतलब पौधा से, तो इसका ना एक पीला पीला रस निकलता है नीचे की ओर से, जहाँ से हम लोग कट करते हैं। तो वो पीला जो हिस्सा होता है ना, वो पीला हिस्सा को हमेशा ड्रॉप कर, मतलब फेंक देना रहता है। वो इसके जैसे कट के लाते हो ना और उसको खड़ा करके रखोगे पत्ते को, तो वो धीरे धीरे ड्रॉप ड्रॉप करके पीला पीला हिस्सा निकल जाता है। तो मैंने वैसा पत्ता एक निकाल के लेके आई थी और देखिए मैंने पत्ते का ऐसा छोटा जल के साथ छोटा छोटा टुकड़ा करके नी में कट करके लगा रही हूँ। तो आप ये जेल को निकाल के भी लग, लगा सकते हो, लेकिन मैंने घर में बैंडेज नहीं था, कॉटन तो है, इसके लिए मैंने ऐसे डाला और मैं ऐसे प्रेफर भी करती हूँ ताकि पूरा जेल जो पार्ट है वो इफेक्टेड एरिया में लगा रहे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको कहीं पर भी कोई चोट लगे, कट हो जाए, आपको बर्न हो जाए, आपके स्किन में कहीं पर भी टैन आ जाए, आपके मुंह का झुरिया है, आपके सर में डैंड्रफ है, तो हर एक चीज़ के लिए आप Alovera Gel का यूज़ कर सकते हो। और ये Alovera Gel अगर कटिंग एरिया में लगाते हो, अगर कहीं पे आपको बहुत ज़ोर से चोट लगा है उस एरिया में Alovera Gel लगाते हो, तो फ्रेंड्स यकीन मानिए ये पूरा मैजिकल एक दवा है जो 24 घंटे के पहले ही आपका जो दर्द है उसको कम करता है। साथ ही साथ आपको जो कट्स आता है, कहीं पर भी कट हो तो आप लगा सकते हो त्वचा पे, तो ये 24 आवर्स के पहले ही हील करना चालू कर देता है। मतलब जो हमारा चमड़ा फट के जाता है तो आप देखिएगा वो चमड़ा जुड़ता हुआ अगर आप Alovera Gel लगाए मतलब लगाते हो तो। देखिए मैंने अनिष्का के दो नी पे ऐसे घर का ही एक कपड़े से, साफ़ कपड़े से जेल को ऐसे बांध के दिया और ये नीचे पे अनिष्का को थोड़ा बहुत कट भी आ गया। मैं दर्द के वजह से ये एलोवेरा लगा रही हूँ क्योंकि स्कूल रनिंग होता है और इनको फोर्थ फ्लोर तक चढ़ना पड़ता है। पैर में अगर दर्द रहेगा तो बच्चा को बहुत मुश्किल होता है और साथ में हेवी बैग रहता है। तो देखिए मैंने जहाँ जहाँ पे इसको थोड़ा थोड़ा भी कट लगा है, चोट लगा है, वहाँ पे ऐसे Alovera Gel को हल्के हाथ से लगा के रख रही हूँ। तो मानिए, यकीन मानिए मेरा अनिष्का पूरा एक दिन में ठीक हो गई थी। तो फ्रेंड्स मैं ये कहना चाहूँगी जिनके घर में एलोवेरा का पौधा नहीं है, प्लीज़ कहीं से भी एक एलोवेरा का पौधा आप लोग लाइए और कोई भी घर के कोई भी गमले में लगाइए, बहुत आसानी से ये लग जाता है। और जब हम आउटिंग में जाते हैं, पानी भी नहीं देते हैं तो ये पौधा ना जो ज़िंदा रहता है, सूख जाता है। हालांकि इसके पत्ते के अंदर भरपूर पानी रहता है, जेल रहता है, इसके वजह से ज़िंदा ये रहता है, लेकिन थोड़ा मुरझा जाता है। तो इसको लेके कोई ज़्यादा मेंटेनेंस नहीं है, कोई ज़्यादा टेंशन नहीं है। और इसका जो आ, मतलब फ़ायदा है वो तो अनगिनत है। इसका जेल अगर आप आटा में आ, मिला के आटा को लगा लेते हो, आटा को गूंद लेते हो, तो भी वो खाने से भी बहुत फ़ायदा है। मॉर्निंग खाली पेट में अगर आप एलोवेरा का जूस पीते हो तो आपका हेल्थ का कंडीशन बहुत सारे डिजीज़ों से बहुत अच्छा रहता है। मतलब आपको एक स्वस्थ जीवन दान करने के लिए एक एलोवेरा का जेल बहुत ही हेल्पफुल है। तो फ्रेंड्स ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगे, आप लोगों को कुछ सलाह देना है इसके बारे में, तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में आप लोग मेंशन करिएगा। तो ये वीडियो मैं इसीलिए शेयर किया कि सामने आ रहा है फेस्टिवल, तो स्किन केयर के लिए ज़रूर Alovera Gel यूज़ करिए। उससे पहले नर्सरी हो, फ्रेंड्स के घर से हो, कहीं से भी हो, एक छोटा सा एलोवेरा का पौधा लाके अपने घर में प्लांटेशन करिए। और एलोवेरा पौधे के बारे में, जेल के बारे में अपने दूसरे फ्रेंड्स को भी बता सकते हो। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो भी उनको शेयर कर सकते हो। मैंने अनिष्का का ये जो चोट दिखा है ये तो अनिष्का को एक ही दिन में ठीक हो गया था। मतलब रात को इवनिंग को मैंने सात साढ़े सात बजे लगाई थी, अप्लाई किया था। दूसरे दिन सुबह सात बजे उठी जब अनिष्का तो पूछी कि दर्द कैसा है, तो बोलते हैं मम्मी मेरा पैर एकदम फिट हो गया, स्वेलिंग, कटिंग, हिल सब कुछ इसमें से हो जाता है। और स्किन केयर के बारे में क्या बोलूँ, स्किन केयर तो सबको करना चाहिए और ये नेचुरल चीज़ है। और ये माइग्रेन का जो सर दर्द होता है उस सर दर्द में भी अगर इसका जेल एकदम सर के ऊपर लगाया जाता है तो उससे भी थोड़ा सर को ठंडक मिलती है, थोड़ी बहुत आराम मिलती है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा Informative मैंने रखने की कोशिश किया। अगर आप लोगों को कहीं पर भी मेरा आज का वीडियो अच्छे लगे तो ज़रूर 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 शेयर करने के लिए बोलूँगी। तो आप लोग सब खुश रहिए, अच्छा रहिए और हेल्दी खाना खाइए, हेल्दी लाइफस्टाइल रखिए। इतना ही आप लोगों से गुजारिश रहेगी Natun Surjo की। तो चलिए आज के लिए था इतना ही। Till then bye bye, take care, see you soon with another video, another blog, another essence के साथ। तब तक के लिए bye all, take care, thanks for visiting my channel, thanks for watching my video. सबको दिल से ढेर सारा प्यार और शुक्रिया। ऐसे ही मेरे साथ बने रहिएगा और आप लोगों के सपोर्ट के बिना Natun Surjo आगे नहीं बढ़ सकती है। Thank you, bye all, God bless you.